हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो माई यूट्यूब चैनल मैप के लिए लिक्याई हूँ आज पॉंचे का नेया डिजाइन इस तरीके से हमने पॉंचे को द्यार किया है पॉंचा लगबग साड़े तीन इंच है इसकी बीच का जो गया पर वो धाई इंच है तो धाई इंच हमें दोनों तुरब से एक इक इंच पर निशान लगाना है निच्चे से भी एक इंच पर पूरी दूर हमें एक इंच पर निशान लगा लेने हैं इसी तरह हमें उपर भी निशान लगा लेने हैं हमने दोनों तरफ निशान लगा लिए अब इन पर में सिलाई देनी है तो हमने सिलाई दे लिए है अब यहां से हमें दो इंच पर निशान लगाने हैं दोनों तरफ इस तरीके से अब यहां से हमें डिजाइन बनाना है तो उमें दोनों तरफ पत्या बनानी है ऐसे हमें उपर की साइड भी बना लेनी है इस तरीके से ऐसे हमें पूरी दूर बना लेना है ऑब इसकी बीच में हमें इस तरीके से शिलाई देनी है अब हम हमारा जो design ड्रो किया था उस पर हम सिलाई लगाएंगे तो इस तरीक से इस पर में सिलाई देनी है अगर आपको इस design में कुछ भी समस्में नहीं आया तो आप हमारे instagram id जो सुतार वाइटी के नाम से उस पर आप हमें direct message कर सकते हैं को कोई भी प्रॉबलम हो तो आप उस पे हमें शेयर कर सकते हैं अपने प्रॉबलम डियरिक्ट मेसेज कर लीजिएगा और अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक कर जीएगा और बैल आइकन को प् तो इस वीडियो का मैंने यूटूब पे शोर्ट भी डाल दिया है तो आप वो भी देख लेजिएगा आपके लिए थोड़ा एजी रहेगा डिजाइन बनाना इस तरी के से हमें आगे की जो डिजाइन है उन पर हमें सिलाई लगानी है अब बहुत ही ज्यादा सिंपल डिजाइन है तो एक बार इसी ट्राइ करके जूरूर देखिएगा जैसे हमने पैंसिल से ड्रोग किया है आप पैंच, पैंसिल किससे बीड्रोग कर सकते हैं और उसके उपर उपर बिल्कुल सिलाई देनी है यह नो है यह देखिए पुरा बहुत है और बिल्कुल ही इसींपल डिजाइन है इसा हमें आगे वह तो देखिए हमारी पहुंच हो बन कर D 보여 हो गया है तो बहुत ही ब्यूटिफूल और सिंपल सा डिजाइन बना है अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप में इस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं अपनी प्रोब्लम का सल्यूसन दे सकते हैं थैंक यू